नमस्कार बिहार के वीरों, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई भी बहुत बेहतर कर रहे होंगे। तो आपका बीपीएससी एग्ज़ाम बिल्कुल सर पे है, आ गया है। हम अब देखने वाले हैं जो हमेशा की तरह cracknow स्पेशल रहता है, महत्वपूर्ण करंट अफेयर का जो निचोड़ है वो मैं आपको बताऊंगा कुछ चंद वीडियोज़ के माध्यम से। इससे आपको सीधे क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे, तो ध्यान से देखिएगा एक एक करंट अफेयर को। मैंने बहुत दो तीन करंट अफेयर का निचोड़ एक जगह बनाया है, तो ध्यान से पढ़िएगा। आपका शुक्रिया अदा करता चलूँ मैं दस हज़ार सब्सक्राइबर cracknow को दिलाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं इस करंट अफेयर को। सबसे पहले सर्वोच्च शिक्षा पुरस्कार जो बिहार में प्रदान किया जाता है उसको देख लीजिए। अब्दुल कलाम आज़ाद जो शिक्षा पुरस्कार है ये सर्वोच्च शिक्षा के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है जो 2021 के लिए दिया गया है शंकरनाथ झा को। तो आपको याद रखना है, सर्वोच्च शिक्षा पुरस्कार अबुल कलाम आज़ाद पुरस्कार दिया गया है शंकरनाथ झा को 2021 के लिए। पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। <clears throat> दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कोसी मेची नदी घाटी परियोजना जो है, कोसी और मेची, ठीक है, नाम याद रखिएगा, कोसी मेची नदी घाटी परियोजना है ये। इस परियोजना के लिए 90% केंद्र सरकार अपना जो है खर्चा पे करेगी और 10% राज्य देगा। टोटल खर्चा इसका है उनचास सौ करोड़ रुपए और इसमें 490 करोड़ रुपए जो है राज्य को अब देने होंगे, बाकी का खर्चा उठाएगी केंद्र सरकार, क्योंकि कोसी मेची नदी परियोजना को राष्ट्रीय स्तर की परियोजना का दर्जा दे दिया गया है। तो ये दो बातें याद रखनी है, सर्वोच्च शिक्षा पुरस्कार शंकरनाथ झा, कोसी मेची नदी उनचास सौ करोड़ राष्ट्रीय परियोजना के तौर पर विकसित होगी ये। <clears throat> तीसरा महत्वपूर्ण करंट है साक्षरता का लक्ष्य। तो आपसे पूछा जा सकता है, आपको पता है बिहार साक्षरता की दृष्टि से सबसे नीचे है, तो 100% साक्षरता का लक्ष्य रखा गया है बिहार सरकार द्वारा। 2030 तक इनका अनुमान है कि ये लक्ष्य को हासिल कर लेंगे, 100% साक्षरता के लक्ष्य को। तो ऐसे लक्ष्य से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बिहार में, ध्यान रखना है 2030 है 100% साक्षरता का लक्ष्य बिहार सरकार का। अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर है बिहार का निर्यात 20 गुना कब तक करने का लक्ष्य है, तो 2025 तक बिहार सरकार का अनुमान है कि ये अपना जो अभी निर्यात कर रहे हैं उसका 20 गुना इसको बढ़ा देंगे और कुल देश का जितना निर्यात है उसमें 10% हिस्सेदारी बिहार सरकार की करने का लक्ष्य है 2025 तक। यानी आने वाले तीन साल के अंतर्गत बिहार का निर्यात 20 गुना करने का लक्ष्य रखा गया है बिहार सरकार के द्वारा, जो कि कुल देश के 10% के लगभग हो जाएगा। तो ये बात भी ध्यान रखनी है, 2025 इसकी समय सीमा है। अगला है एजुकेशन आइकॉन अवार्ड। याद रखिएगा एजुकेशन आइकॉन आइकॉन अवार्ड जो है विनोद कुमार को दिया गया है। ये मनिहारी कन्या विद्यालय के प्रधान अध्यापक हैं विनोद कुमार, इनको एजुकेशन आइकॉन अवार्ड दिया गया है। तो ये ध्यान रखना है आपको, मनिहारी कन्या विद्यालय से संबंधित हैं ये, हो सकता है आपसे पूछ ले कि कहाँ से हैं, तो Vinod Kumar education icon award.
अगला एक महत्वपूर्ण ऐप है बिहान ऐप। इसका संबंध है कृषि से। बिहान को आप याद रखिएगा, मैंने ये पहले भी क्वेश्चन आपको टेलीग्राम पे दिया हुआ था बिहान। तो ये कृषि से संबंधित है और इसकी फुल फॉर्म है Bihar horticulture agriculture nutrition management app. तो बी आई फॉर बिहार हो जाएगा और hot B I for Bihar हो जाएगा, H for horticulture, A for agriculture, N for nutrition और फिर मैनेजमेंट ऐप। तो बिहान कृषि क्षेत्र से संबंधित है, ध्यान रखना है आपको। अगला है ग्रामीण सड़क निर्माण। तो ग्रामीण सड़क निर्माण के लिए स्कॉच अवार्ड प्रदान किया गया है बिहार सरकार को और रजत पदक मिला है इनको स्कॉच के द्वारा। ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चन जो बिहार के लिए, जो सरकार के लिए अवार्ड होते हैं, जैसे मैंने पिछली बार आपको कृषि कर्मण पुरस्कार बोला था कि क्वेश्चन आएगा, इस बार मैं आपको एक चीज़ डिस्क्लोज कर दूं कि बिहार सरकार को जितने भी अवार्ड इस बार मिले हैं उनको ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन एक मिलेगा आपको। तो ग्रामीण सड़क निर्माण में स्कॉच अवार्ड मिला है, रजत पदक इनको मिला है बिहार सरकार को ग्रामीण क्षेत्र में सड़क बनाने के लिए, ठीक है। अगला है बिहार का पहला पशु प्रजनन उत्कृष्टता केंद्र कहाँ खोला गया है? तो पिपरा कोठी में है, जो कि पड़ता है पूर्वी चंपारण में, ईस्ट चंपारण में पिपरा कोठी पशु प्रजनन उत्कृष्टता केंद्र, और ये बिहार का पहला पशु प्रजनन उत्कृष्टता केंद्र होगा। तो ऐसे क्वेश्चंस जिसमें बिहार पहले पे हो या बिहार देश में प्रथम हो, वहाँ से संभावना बहुत ज़्यादा होती है कि बिहार का क्वेश्चन बने। तो पिपरा कोठी ईस्ट चंपारण याद रखना है आपको। बिहार और यूपी में अभी सात जिलों को लेके जो है अभी एक समझौता ज्ञापन जो है हुआ है। इसमें बिहार यूपी को अपने सात जिले देगा और यूपी बिहार को अपने सात जिले देगा। तो ये ध्यान रखना है कि कहाँ से कौन से जिले दिए जाएंगे। आपसे ये हो सकता है क्वेश्चन में ही पूछ ले कि समझौता हुआ है सात जिलों को लेके, तो कुशीनगर जिले के सात गांव हैं जो बिहार को दिए जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखना है। कुशीनगर जो कि उत्तर प्रदेश का जिला है, कुशीनगर के सात जिले बिहार को प्रदान किए जाएंगे और बिहार के बगुहा अनुमंडल के सात गांव हैं जो यूपी को प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। कुशीनगर जिले के सात गांव बिहार को और बिहार के बगुहा अनुमंडल के सात गांव यूपी को दिए जाएंगे। तो ये दोनों बातें याद रखनी है, कुशीनगर के सात गांव बिहार को और बिहार के बगुहा अनुमंडल के सात गांव यूपी को दिए जाएंगे। इतनी बात आपको याद रखनी है इसमें। फिर है भारत का पहलो, भारत का पहला साइलो गोदाम, ठीक है, साइलो गोदाम है चावल के लिए है। ये पहली बात ये ध्यान रखनी है कि साइलो जो गोदाम का निर्माण किया जा रहा है वो किसके लिए है, तो चावल के लिए है। और ये कहाँ कहाँ बन रहा है, तो बक्सर और कैमूर में इसका निर्माण हो रहा है। बिहार का, भारत का पहला साइलो गोदाम होगा जो बिहार में बनेगा, ठीक है।
तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भारत का पहला है। साइलो गोदाम चावल का, बक्सर और कैमूर दोनों डिस्ट्रिक्ट याद को याद रखने हैं। अगला है चालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, ये दिल्ली में आयोजित किया गया था, लेकिन इसका महत्वपूर्ण रोल इसलिए हो जाता है कि बिहार पवेलियन जो यहाँ पे था उसको गोल्ड पुरस्कार मिला है, गोल्डन अवार्ड मिला है बिहार के पवेलियन को। चालीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला दिल्ली के प्रगति मैदान में ये आयोजित किया गया था और बिहार इसमें पार्टनर स्टेट के तौर पे था, तो उसके लिए भी बिहार को स्वर्ण पदक मिला है पार्टनर स्टेट के तौर पे। बिहार पवेलियन को मिला है गोल्ड पुरस्कार, वो अलग है, और बिहार पार्टनर स्टेट के तौर पे था उस श्रेणी श्रेणी में भी स्वर्ण पदक मिला है पार्टनर स्टेट के तौर पे बिहार को। तो चालीसवां अंतर्राष्ट्रीय मेला बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है बिहार के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये बात भी ध्यान रखनी है आपको। अगला करंट अफेयर है, हर घर स्मार्ट प्रीपेड मीटर जो है वो मुफ्त में लगाए जा रहे हैं बिहार में। ये बात महत्वपूर्ण है, हर घर स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने वाला बिहार पहला राज्य है देश में, ठीक है, वो भी मुफ्त में लगा रहा है, ये भी महत्वपूर्ण है। पूछ लेगा कि उसके लिए शुल्क कितना है, तो ये मुफ्त है। और बिहार सरकार का जो लक्ष्य है कि 2025 तक बिहार सरकार पूरे बिहार में हर घर में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगा देगी मुफ्त में, तो 2025 तक का इसका लक्ष्य है, ये बात आपको याद रखनी है। लक्ष्य को स्पेशली ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन लक्ष्य से आपको देखने मिलेगा वहाँ पे। <clears throat> अगला क्वेश्चन है पूर्णिया जिले से सभी ग्राम पंचायतों में पुस्तकालय बनाया जा रहा है। पूर्णिया में आपको पता है साक्षरता की दृष्टि से सबसे कम जो साक्षरता है वो पूर्णिया में ही है, इसीलिए सभी ग्राम पंचायतों में एक पुस्तकालय का निर्माण बिहार सरकार कर रही है और ऐसा करने में भी बिहार देश में प्रथम है। तो पूर्णिया सभी ग्राम पंचायतों में पुस्तकालय, ये बात भी आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है गुड समेरिटन योजना। इसको गुड समेरिटन योजना को नाम से थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन आप इसको बहुत आराम से समझ सकते हैं कि इसके अंतर्गत क्या होगा। कोई व्यक्ति अगर घायल व्यक्ति को एक घंटे के अंदर अस्पताल पहुंचाता है, मान लीजिए किसी को कोई व्यक्ति है जिसका एक्सीडेंट हुआ, वो एक घंटे के अंदर अंदर अगर उसको अस्पताल पहुंचा दिया जाता है तो बिहार सरकार उस व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये का जो है पुरस्कार देगी। इसी योजना को गुड समेरिटन योजना बोला गया है और ऐसी योजना दिल्ली में ऑलरेडी चल रही है जिसको गोल्डन आवर के नाम से भी जाना जाता है। तो गुड समेरिटन या गुड समेरिटन योजना आपको ध्यान रखनी है और इस योजना को केंद्र स्तर पे भी लागू किया जा रहा है, तो इसलिए ये हो सकता है गुड समेरिटन योजना पूछ ली जाए क्योंकि केंद्र भी इसको लागू कर रहा है। तो महत्वपूर्ण है गुड समेरिटन योजना, घायल को एक घंटे के अंदर अस्पताल पहुंचाने से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, बहुत महत्वपूर्ण है ये महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 के लिए सुमेधा कैलाश को दिया गया है। याद रखना है, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार और महात्मा गांधी शांति पुरस्कार अलग होता है, ये अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, तो सुमेधा कैलाश, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम, बहुत महत्वपूर्ण करंट अफेयर है ये। देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम जो है बन रहा है पटना में, आपको ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को। देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम पटना। बिहार, अगला क्वेश्चन है, बिहार की सबसे बड़ी पुलिस अकादमी राजगीर में खुल रही है। ध्यान रखना है, बिहार की ये सबसे बड़ी पुलिस अकादमी होगी, राजगीर में होगी, ठीक है। यहाँ से पुलिस से दो तीन बातें और हैं जिनको आप याद रख सकते हैं। एक तो बिहार कौन ऐसा पूछ सकता है कि बिहार की पुलिस सबसे बड़े पहली पुलिस है बिहार में जहाँ पे महिलाओं की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। तो बिहार में सबसे बड़ी पुलिस अकादमी राजगीर में, सबसे ज़्यादा पुलिस में महिलाएं कहाँ हैं तो बिहार में। और कमांडो जो है एक यूनिट बनाने वाला भी बिहार पहला राज्य बन गया है जिसमें महिलाएं हैं। तो महिलाओं की पुलिस कमांडो की एक नियुक्ति की गई है, जो यूनिट है वो भी बिहार में है। सबसे ज़्यादा महिलाएं भी बिहार में हैं पुलिस में, और सबसे बड़ी पुलिस अकादमी राजगीर में बन रही है बिहार में, ठीक है। इतनी बात आप पुलिस से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, सभी जिलों में चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट बनाने का जो है बिहार ने एक इनिशिएटिव चलाया है कि सभी जिलों में एक चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट जो है स्थापित किया जाएगा, और ऐसा करने वाला देश में प्रथम है बिहार। और चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट जो बनाए जा रहे हैं वो इसलिए बनाए जा रहे हैं ताकि जो बच्चे कम उम्र में किसी अपराध का वो शिकार हो जाते हैं तो उनको समस्या का सामना ना करना पड़े और उनको आसानी से न्याय मिल सके। तो चाइल्ड फ्रेंडली ये कोर्ट होंगे कि बच्चे भयभीत ना हो, उनको फ्रेंडली माहौल प्रदान किया जा सके। तो सभी जिलों में एक बनेगा चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट, अड़तीस जिले हैं, सब में एक होगा। देश में प्रथम है बिहार ऐसा करने के मामले में। अगला क्वेश्चन है, सात निश्चय योजना में सबसे तीव्र प्रगति किस जिले ने की है? तो सात निश्चय योजना जो कि आपको पता है पार्ट टू चल रहा है, और इसमें सुपौल जिला जो है इसने सबसे अच्छी प्रगति दर्शाई है। तो याद रखिएगा, महत्वपूर्ण हो जाता है सात निश्चय योजना में तीव्र प्रगति सुपौल डिस्ट्रिक्ट। अब आते हैं पुरस्कार पे। पुरस्कार से क्वेश्चन कुछ और भी बनते हैं। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार याद रखिएगा, 2021 में बहुत लोगों को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है, लेकिन आपको कुछ लोगों के नाम याद रखने होंगे और उनकी कृति याद रखनी है, क्योंकि हो सकता है कि कृति भी दे तो आपको एलिमिनेट करने में आसानी हो जाएगी। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 अमित मिश्रा को दिया गया है, उनकी रचना है आंसू बनी पसरी। ये काफ़ी बड़ा है बट आप इतना याद रखेंगे, आंसू बनी पसरी या अमित मिश्रा के आंसू, ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया अमित मिश्रा को। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 के लिए। तो ये राष्ट्रीय बाल पुरस्कार राष्ट्रपति द्वारा दिए गए और इसमें बिहार के दो व्यक्तित्व हैं, दो बच्चे हैं, जिसमें धीरज कुमार हैं बेतिया से और पल साक्षी हैं छपरा से, तो इनको राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया है। ये मैंने अपने बिहार के करंट अफेयर में कवर की हुई हैं सारी चीज़ें, बट आपको आज मैं क्योंकि निचोड़ बता रहा हूं तो सबको एक जगह इकट्ठा करके मैं बताऊंगा। ऐसी दो तीन वीडियो आएंगी, इनको देख के जाइएगा, आपको करंट मिलेंगे सीधे, ये मेरी गारंटी है। तो राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 धीरज कुमार बेतिया, पाल साक्षी छपरा, क्योंकि सीधे डिस्ट्रिक्ट भी पूछता है बिहार में। अगला है समाज सुधार अभियान, ये नीतीश द्वारा शुरू किया गया था, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। समाज सुधार अभियान 22 दिसंबर 2021 को इसका शुभारंभ हुआ मोतीहारी से, ठीक है, मोतीहारी से, और पटना के गांधी मैदान में इसका समापन हुआ था। 12 जिलों की कुल यात्रा की थी इन्होंने। समाज सुधार अभियान ध्यान रखिएगा, 22 दिसंबर 2021 से ये 2022 तक चला है। मोतीहारी से शुरुआत हुई थी, पटना में इसका समापन हुआ गांधी मैदान में, और 12 जिलों की यात्रा कुल की थी। और इसमें चाहे वो कन्याओं के उत्थान की बात हो, शराब ना पीने को लेके हो, तो ऐसी बातें इसमें समाज सुधार अभियान में मुख्य तौर पे उठाई गई थी। ये बात भी आप याद रखिएगा। देश का सबसे बड़ा जूट फाइबर पार्क, तो आपको पता है जूट उत्पादन में मैंने कृषि में बताया था कि, कि उत्पादन की दृष्टि से मैंने राष्ट्रीय स्तर पे और बिहार स्तर की वीडियो दोनों बना दी हैं, प्लेलिस्ट में पड़ी हैं। प्लेलिस्ट आप बिहार स्पेशल खोलेंगे तो वहाँ सब मिलेगा आपको। देश का सबसे बड़ा जूट फाइबर पार्क भी पूर्णिया में खोला जा रहा है। जैसा कि आपको पता है पूर्णिया में सबसे ज़्यादा जूट उत्पादन होता है, वहीं पे सबसे बड़ा जूट फाइबर पार्क बनाया जा रहा है। देश का सबसे बड़ा जूट फाइबर पार्क ये होगा, तो पूर्णिया आपको याद रखना है। वैसे आप इसको याद कर नहीं भी करेंगे तो निकाल सकेंगे, क्योंकि जूट का उत्पादन भी पूर्णिया में ही होता है। अगला क्वेश्चन है पटना हाई कोर्ट ऐसा हाई कोर्ट बन गया है जिसने यूट्यूब पर कार्रवाई का प्रसारण किया, और ऐसा करने वाला बिहार पांचवा जो है जिल राज्य बन गया है। हाई जो पटना हाई कोर्ट है, ऐसा करने वाला पांचवा हाई कोर्ट बन गया है जिसने यूट्यूब पर कार्रवाई का सीधे प्रसारण किया है। ठीक है, ऐसे कुछ क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम पे डाले हैं, जहां मैं 10 क्वेश्चन पर डे डालता हूं आपको, तो वहां आपको मॉक में ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। लेकिन जो लोग टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हुए हैं वो याद रखिएगा ऐसा किस किस ने किया है। जैसे गुज-, न्याय का जो घड़ी है वो गुजरात, तो ये सब चीज़ें मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी। गया सरकारी स्कूल के बच्चों ने चिल्ड्रन बैंक एक स्थापित किया है, ये याद रखिएगा कहाँ के बच्चे हैं, तो गया सरकारी स्कूल के बच्चे हैं, और ये एक चिल्ड्रन बैंक नाम से एक बैंक चला रहे हैं जिसमें ये अपना पॉकेट मनी से बैंक पैसा इकट्ठा करते हैं और गरीब बच्चों की पुस्तक या जो उनकी ज़रूरी आवश्यकताएं होती हैं शिक्षा के क्षेत्र में उनको ये प्रदान करते हैं। तो गया सरकारी स्कूल के बच्चों ने चिल्ड्रन बैंक स्थापित किया है, याद रखना है। अगला करंट अफेयर है ईश्वरी प्रसाद स्मृति सम्मान 2021, काफ़ी महत्वपूर्ण है ये ईश्वरी प्रसाद स्मृति सम्मान 2021 डॉक्टर राम जन्म मिश्र को दिया गया है, याद रखना है आपको। तो इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि राम ईश्वर हैं और ईश्वर राम है, ठीक है। तो ईश्वर प्रसाद स्मृति सम्मान 2021 डॉक्टर राम जन्म मिश्र, ठीक है।
अगला करंट अफेयर है नेशनल बेस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड है, तो national best sports person award दिया गया है शम्स आलम को, ठीक है। क्या अवार्ड है? National best sports person award किसको दिया गया? बेस्ट स्पोर्ट्स व्यक्तित्व का अवार्ड शम्स आलम को। ध्यान रहेगा आपको, मुझे उम्मीद है आप इसको सबको याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग नीति आयोग द्वारा जारी की गई थी, चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग, और ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है इसलिए क्योंकि पाँच में से जो टॉप फाइव जो इसमें है रैंकिंग, उसमें चार रैंकिंग सिर्फ बिहार से संबंधित हैं। तो यहाँ देखेंगे पहले पे तो दुमका है जो कि झारखंड का जिला है, लेकिन उसके बाद मुजफ्फरपुर दूसरे पे, औरंगाबाद तीसरे पे, बांका चौथे पे और शेखपुरा पांचवें पे, ठीक है। चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग नीति आयोग जारी करता है, दुमका पहले पर है, बाकी टॉप फाइव में चार जिले बिहार के हैं। तो चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग याद रखिएगा, महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि देखिए बिहार नीचे बहुतों में है कि अंतिम स्थान, नीचे से दूसरा स्थान, लेकिन जिसमें टॉप पे है वहां से क्वेश्चन ज़्यादा बनने की संभावना रहेगी। तो चैंपियन ऑफ चेंज की डेल्टा रैंकिंग याद रखिएगा बिहार में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बिहार के दो जिले कालाजार मुक्त घोषित किए गए हैं अभी, तो कौन-कौन से ये दो जिले हैं? बिहार के दो जिले कालाजार मुक्त जो हुए हैं, मुजफ्फरपुर है पहला, दूसरा गोपालगंज है। कालाजार मुक्त जिले याद रखिएगा मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, और इन दोनों ही जिलों को आठ-आठ लाख रुपए का जो है पुरस्कार प्रदान किया गया है कालाजार मुक्त होने के अवसर पे खुशी में, ठीक है, मुजफ्फरपुर और गोपालगंज। अगला क्वेश्चन है फोर्थ हेल्थ इंडेक्स, जो चौथा राष्ट्रीय स्वास्थ्य सूचकांक है वो जारी किया गया नीति आयोग के द्वारा। महत्वपूर्ण है ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य सूचकांक। ये सब मैं टॉपिक वाइज वीडियो अलग से डिटेल्ड बना चुका हूँ, आज सिर्फ आपको इतना याद करा रहा हूँ कि एग्जाम में क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएँ। तो फुल फोर्थ हेल्थ इंडेक्स जो जारी हुआ नीति आयोग द्वारा, उसमें पहली रैंक केरल की है, दूसरी तमिलनाडु की है। तो आप इसमें पहली रैंक जरूर याद रखेंगे स्वास्थ्य सूचकांक में केरल की है, बिहार इसमें अंतिम स्थान पे अठारह और यूपी है सत्रह, तो यूपी बिहार है अगल बगल, केरल पहले पे है, ठीक है, तमिलनाडु दूसरा, सत्रहवां यूपी और अंतिम अठारह बिहार का है फोर्थ हेल्थ इंडेक्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है नालंदा विश्वविद्यालय को क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है, ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय को क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड, और ये दिया गया है यूरोपियन यूनियन के सोसाइटी द्वारा, जो फॉर क्वालिटी रिसर्च के लिए ये प्रदान करता है, ठीक है। किसके द्वारा दिया गया है? European Union Society for Quality Research, और इन्हीं ने दिया है नालंदा विश्वविद्यालय को क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड। तो ध्यान रखिएगा किसको दिया गया है क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड? नालंदा विश्वविद्यालय को। किसके द्वारा? European Union Society for Quality Research. आप सिर्फ यूरोपियन यूनियन सोसाइटी याद रखेंगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय को क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड। ये महत्वपूर्ण जो है क्वेश्चंस हैं, इनको याद रखना है, कोई भी आप इसमें से छोड़ के नहीं जा सकते।
राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक महत्वपूर्ण है, राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कुढ़नी प्रखंड में बना है जो कि मुजफ्फरपुर जिला में आता है। राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कहाँ पे है? कुढ़नी प्रखंड, मुजफ्फरपुर जिला, बिहार। ठीक है, राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कुढ़नी प्रखंड, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, एक दिवसीय आयुर्वेद पर्व, माफ कीजिएगा ये दो दिवसीय होगा, तीन दिवसीय होगा ये, तो तीन दिन, ठीक है, ये तीन था, ये क्या कि मैंने गलती से दिन दिवसीय लिख दिया है, तो तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व जो है वो राजगीर में मनाया गया। तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व राजगीर 11 से 13 दिसंबर के बीच 2021 की यहाँ पे बात हो रही है। तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व राजगीर 11 से 13 दिसंबर 2021। अगला क्वेश्चन है जैविक खेती। तो जैविक खेती जो है वो बिहार के 25 जिलों में अब की जाएगी और इसकी बजट में भी बात की गई थी। तो जैविक खेती अब कितने जिलों में की जाएगी? बिहार में 25 जिलों में, और इसके लिए सरकार सपोर्ट करने के लिए ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर हेड दे रही है प्रत्येक व्यक्ति को जैविक खेती के लिए। और पहले ये तेरह जिलों में की जा रही थी, अब इसको विस्तारित करके 25 जिलों में बिहार के किया जाएगा। तो जैविक खेती को याद रखना है, इसके तहत कितना प्राइस जो है सहायता दी जाती है, तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। पहले कितने जिलों में था? तेरह जिलों में, और अब किया जा रहा है ये पच्चीस जिलों में। तो जैविक खेती को सपोर्ट कर रही है बिहार सरकार, बजट में इसकी बात हुई थी, याद रखना है, पूछा जा सकता है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, इस वीडियो का ये लास्ट है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2021। स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 में बिहार में कई सारे अवार्ड हैं, बट जो आपको सबसे अच्छे से याद रखना है वो है गंगा नदी के किनारे मुंगेर को दूसरा स्थान मिला है और पटना को तीसरा मिला है। पहले पे इसमें वाराणसी है यानी बनारस है उत्तर प्रदेश का, दूसरे पे मुंगेर है बिहार का, तीसरे पे पटना राजधानी है बिहार की। और वैसे ओवरऑल स्वच्छता सर्वेक्षण में इंदौर शहर को पांचवीं बार ये अवार्ड मिला है। ये सब चीज़ें मैं बता चुका हूँ, लेकिन हम बिहार देख रहे थे आज स्पेशल, तो हमने बिहार की बात सिर्फ की, ठीक है। तो ये वीडियो का पार्ट वन था, ऐसे ही दो तीन पार्ट और लाऊंगा मैं और आपका बिहार कवर हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ, देखते रहिए। थैंक यू सो मच दस हज़ार पहुँचाने के लिए, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। All the best for your exam, thank you so much for watching. जय हिंद।